औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम है मोहम्मद वैस, मेरे चैनल का नाम है Sky Immigration Consultants. आज का टॉपिक है साउथ कोरिया विज़िट वीज़ा, यानी south Korea tourist visa जिसे कहते हैं। और ये सबसे मेन चीज़ है कि south korea का वीज़ा अप्लाई करने के लिए काफ़ी लोग ये कहते हैं कि इनविटेशन रिक्वायर्ड होता है, उसके बगैर आप वीज़ा अप्लाई नहीं कर सकते। काफ़ी लोग ये भी कहते हैं जी south korea का अगर invitation letter ना हो तो आपका वीज़ा लगने के चांसेस नहीं होते। हर किसी की अपनी बात, हर किसी की अपनी प्रेडिक्शन, हर किसी की एक अपनी एक थिंकिंग है। लेकिन मैं कहता हूँ कि आप south korea का वीज़ा अप्लाई भी कर सकते हैं और वीज़ा ग्रांट भी होता है। लेकिन जो सबसे मेन चीज़ है कि Sky Immigration Consultants किसी किस्म की गारंटी नहीं देता है कि आप वीज़ा कराएंगे तो आपका वीज़ा ग्रांट होगा, लेकिन कोशिश करने में कोई हर्ज नहीं है। ये मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि अगर हमारा फेसबुक पेज आप विज़िट करेंगे Sky Immigration Consultants, तो वहाँ पर आपको उस तरह के बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स हमने कोट्स की हुई हैं, जो हमारे वीज़ास ग्रांट हुए हमने वो भी शेयर्स किए हुए हैं, जो क्लाइंट्स के रिव्यूज़ हैं जिन्होंने अपने वीज़ा शेयर नहीं किए वो भी उन्होंने अपने शेयर्स किए हुए हैं। आपको बताता ये भी चलूँ कि जो south korea का विज़िट वीज़ा है, टूरिस्ट वीज़ा है, उसका स्टिकर वीज़ा नहीं होता, वो ई वीज़ा होता है जो आपको डाउनलोड करना पड़ता है। उनकी जो उनका एक सिस्टम है, जो उनकी एक ऐप है या फिर जो उनकी वेबसाइट है, वहाँ से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। South Korea tourist visa के लिए आपको डॉक्यूमेंटेशन जो रिक्वायर्ड होती है वो नॉर्मली वही होती है जो आपके मुख्तलिफ कंट्रीज़ के लिए, जैसे यूके के लिए, शेंजन स्टेट्स के लिए, टर्की के लिए, जापान के लिए वही रिक्वायर्ड होती है। इसमें कोई ख़ास कोई चीज़ें ऐड नहीं होती। लेकिन south korea की जो कैटेगरीज़ हैं, इसमें आपको जो सबसे मेन चीज़ होती है वो आपको कैटेगरी एग्जैक्ट सेलेक्ट करनी पड़ती है। अब काफ़ी लोग कहते हैं सी थ्री वन सेलेक्ट करें, सी थ्री नाइन सेलेक्ट करें, दोनों में इतना फ़र्क नहीं है। लेकिन जो फ़र्क देखा जाए तो एक बिजनेस से रेलिवेंट है और एक शॉर्ट टर्म वीज़ा टूरिस्ट से रेलिवेंट है। वो आप कैटेगरी आपको कंसल्टेंट सेलेक्ट करता है कि वो कौन सी कैटेगरी आपके लिए सूटेबल है। अगर आपके पास invitation है तो वो कौन सी जाएगी, अगर invitation नहीं है और आप as a hotel booking as a tourist जाना चाह रहे हैं तो वो कौन सी कैटेगरी आपके लिए चूज़ होगी वो आप मेंशन करेंगे। उसके बाद काफ़ी लोग ये कहते हैं जी वहाँ पर जब जाते हैं एम्बेसी में तो वहाँ पर इंटरव्यू कंडक्ट होता है। ऐसा नहीं है, इंटरव्यू कंडक्ट नहीं होता। आपको जस्ट वहाँ पर जाएंगे, आपसे वो जो उनके स्टाफ बैठा होगा आपसे डॉक्यूमेंट्स ले लेगा। वो आपसे अगर नॉर्मली कोई सवाल पूछता है क्यों जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि अगर आप ये बात आपको क्लियर कर दूँ, जब भी होता है इंटरव्यू तो वो एम्बेसी का रेलिवेंट बंदा लेता है, ठीक है। अगर रेलिवेंट बंदा नहीं है तो आपके सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन वो लेते हुए आपसे पूछ रहे हैं भाई कौन है, वो वैसे आपसे कर रहे हैं, लेकिन वो आपसे कोई इंटरव्यू कंडक्ट नहीं करे, क्योंकि इंटरव्यू कंडक्ट करने का पूरा क्राइटेरिया एक अलग चीज़ होती है।
आपने वीज़ा अप्लाई किया, अपने डॉक्यूमेंट को सबमिट कर दिए, सारा कुछ इन्विटेशन के बगैर, वो आपको स्लिप दे देंगे, आप अपने घर आ जाएंगे, आप उसको फिर उसको फॉलोअप करेंगे, जो उनका क्राइटेरिया होगा वहाँ पर जो आपका होगा वहाँ पर लिखा होगा कि अप्रूवल और डिनाइड, ठीक है। अगर आपका अप्रूवल है, अप्रूव लिखा हुआ है, तो वहाँ से अपना वीज़ा आप डाउनलोड करेंगे, जिसके बिहाफ पे आप ट्रैवल कर सकते हैं। अगर डिनाइड है तो वो आपका रिफ्यूज़ कर देंगे, उन्होंने जो पॉइंट्स होंगे सारा कुछ वो मैंशनड होगा। इसके बाद ये होगा रिफ्यूज़ल के बाद तो आप उसकी अपील, राइट ऑफ अपील नहीं रखते। काफ़ी लोग कहते हैं कि ये वीज़ा रिफ्यूज़ हो गया तो क्या करना चाहिए, इसकी अपील होगी नहीं होगी, इसकी अपील नहीं होती, आप नहीं कर सकते। और जो सबसे एक अलग चीज़ है, शायद काफ़ी लोगों को ना पता हो, वो ये है कि अगर आपका south korea का वीज़ा रिफ्यूज़ होता है तो आप थ्री मंथ्स तक, यानी पूरे तीन महीने south korea का वीज़ा दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते, आपको थ्री मंथ्स वेट करना पड़ेगा। इसकी एम्बेसी की फ़ीस की बात की जाए तो रेट के जो डॉलर रेट है उसके मुताबिक मैं एक्यूरेट आपको फिगर नहीं दे सकता, लेकिन इसकी फ़ीस आज के अंदर टेन थाउजेंड प्लस हो चुकी है, दस हज़ार से ज़्यादा हो चुकी है, जो आपको वजह के पाकिस्तानी रुपीज़ में कैश में पे करनी पड़ती है। वीज़ा कितने डेज़ का होता है, क्या टैक्स इसका वीज़ा जो होता है वो दिनों का होता है, महीनों का नहीं होता। काफ़ी लोग कहते हैं जी कि हमें इतने अरसे का वीज़ा मिल गया, लेकिन आप ये देखा करें ड्यूरेशन ऑफ स्टे कितनी है, आप कितने टाइम तक वहाँ स्टे कर सकते हैं। ये भी सवाल पूछा जाता है कि वहाँ जाके हम लोग जी कोई काम कर सकते हैं। ऐसी कोई कंट्री नहीं है कि आपको शॉर्ट टर्म वीज़े आपको काम की परमिशन दे। आप अगर वहाँ करेंगे तो आप इलीगल हो जाएंगे, इलीगल होने से पाकिस्तान की आपके होम कंट्री की बदनामी होगी जब आप पकड़े जाएंगे। तो कोशिश करें कि आप जिस कैटेगरी में वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं उसी कैटेगरी में वीज़ा, उसी कैटेगरी में रहें और अपने टाइम्स वापस आ जाए ताकि आप दोबारा किसी और कंट्री का वीज़ा अप्लाई करें या सेम कंट्री का मल्टीपल वीज़ा एंट्री अप्लाई करें तो आपको वीज़ा आराम से मिल जाए। काफ़ी लोग ये भी कहते हैं जी कि इसकी जो लॉटरी सिस्टम होता है वर्क वीज़े के लिए south korea वो भी हासिल कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। Sky Immigration Consultants किसी किस्म का डन बेस पे या फिर वर्क वीज़े पे कोई काम नहीं कर रहा और आपको भी रिकमेंड करेगा कि जो एजेंट्स लोग होते हैं, जो फ्रॉड होता है, इनसे बचें। डन बेस कुछ भी नहीं होता। कोशिश करें कि फ़ाइल प्रिपरेशन पे ही तवज्जो दें, अपने डॉक्यूमेंटेशन पे तवज्जो दें, मामूली सी माकूल सी फ़ीस दे के अपना वीज़ा अप्लाई कराएं। अगर आपका वीज़ा ग्रांट होगा तो आपका वही एक्सपेंस होगा जो आपने पे किया हुआ है। अगर वीज़ा नहीं ग्रांट होगा तो आपका माकूल सा नुकसान होगा जो आपने वीस फ़ीस पे की हुई है। डन बेस पे जाएंगे या जो भी होता है, पैसे डूबने का डर, क्या गारंटी है कि जो वीज़ा आपको दिया जा रहा है वो फेक है, नहीं है, ओरिजिनल है। यानी इसमें बहुत सी चीज़ें चीज़ें आती हैं जो सिम्टम्स होते हैं आपको फील हो जाते हैं। बहरहाल मैं इस चीज़ पर बात नहीं कर रहा, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि एजेंट तबके से या फिर डन बेस से बचें। जो लोग कहते हैं जी कि ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता। किसी का चाचा मामा एम्बेसी में नहीं बैठा, वीज़ा हमेशा आपके अपने कागजात पे होता है, ठीक है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा। दूसरी बात यह है कि हम लोग, काफ़ी लोग पूछते हैं कि आप सिर्फ यूके का काम करते हैं क्योंकि ज़्यादा हमारी अप्रूवल्स होती हैं अपील्स की या फिर जो वीज़ा ग्रांट होते हैं यूके के होते हैं। ऐसा नहीं है, हमारे वीज़े ज़्यादा सारा ग्रांट होते हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादा चीज़ें अपनी यूके अपील्स की लगाते हैं अपने फेसबुक पेजेस पे। उसकी वजह ये है, काफ़ी लोग ये कहते हैं कि जी के वीज़ा ग्रांट नहीं होता। कल मैं कमेंट पढ़ा था हमारे फेसबुक पेज पर, हमने जो हमारा वीज़ा वीज़ा लग कर आया है तो वहाँ भाई साहब थे, वो मुझे उनकी कल कॉल आई थी, वो ये कह रहे थे कि मुझे इन्फॉर्मेशन, हाफिज़ाबाद से गालिबन थे, वो कह रहे थे कि इन्फॉर्मेशन शेयर करें। तो मैं कहा सर हमारी सारी मालूमात फेसबुक पे यूट्यूब पे आपको वहीं से मिल जाएगी। उन्होंने कहा मुझे दें। मैं कहा सर, तो आगे से उन्होंने कोई बदतमीज़ी कह लें या जो भी कह लें, तो उन्होंने कहा मैं आपको कमेंट्स किया करूँगा। मैं कहा सर आपका वो राइट है कमेंट्स करना, तो शायद उन्हीं के कमेंट्स आ रहे थे जो फेसबुक पे कह रहे थे हमने वीज़ा लगाए हुए, तो कहते हैं ये झूठ है, ये फेक है। सर झूठ और फेक तो वो होता है कि हम लोग वीज़े अपने खुद स्टिकर लगा रहे हों या कुछ कर रहे हों। अगर अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह हमारी अप्रूवल्स आ रही हैं तो आप में जैसे कोई क्लाइंट्स हैं, आप जैसे भाई हैं जो हमसे काम करवाते हैं, हम लोग अपना खुद बैठ के डिज़ाइन नहीं करते कि हम लोग अपलोड्स कर दें अल्हम्दुलिल्लाह। और इतने जितने वीज़े हो रहे हैं वो ये भी कहते हैं कि इतने वीज़े आप लोगों के हो नहीं सकते, ये तो नामुमकिन है। देखें अल्हम्दुलिल्लाह हमारा स्टाफ है, मुझे अपने स्टाफ पे फ़ख्र है क्योंकि हमारा टीम वर्क करते हैं, ये अकेले मेरे बस की बात नहीं है। और मुझे फ़ख्र है कि हमारा टीम ऐसी है कि जो मेहनत करती है। अगर हम लोग किसी से फ़ीस लेते हैं तो उसको हम लोग प्रॉपर तरीके से गाइड भी करते हैं। मैं फिर ऐड करूँगा कि Sky Immigration Consultants किसी किस्म का डन बेस पे कोई काम नहीं करता और south Korea visa apply करने के लिए invitation letter ज़रूरी नहीं है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन जो मैं डिस्कस करना चाह रहा था आपसे, आप बताना चाह रहा था। बाकी जो हमारी south korea की फ़ीस है एप्लीकेशन तैयार करने की वो है ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हज़ार पाकिस्तानी। इसमें हम आपको सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, क्या ट्रैवल इंश्योरेंस, क्या होटल रिजर्वेशन, क्या टिकट रिजर्वेशन, क्या ट्रैवल प्लान, क्या visa request letter, visa application form, जो कुछ हमारे सर्विस में होता है हम प्रोवाइड करते हैं जस्ट और जस्ट ट्वेंटी थाउजेंड में। आपसे दोबारा मुलाकात होगी कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ, कोई नई मालूमात के साथ। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।